हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। और ये है मेरा डे टू का स्टडी प्लान जो कि मैं आज शो करने वाली हूँ आप लोगों को। और फर्स्ट स्लॉट मेरा स्टार्ट होता है ग्रामर से, जिसमें कि आज मुझे पढ़ना है noun and the number and noun and the gender. ये दो चैप्टर आज मैं कंप्लीट करने वाली हूँ। इससे ज़्यादा तो कंप्लीट नहीं हो पाएगा क्योंकि लेंदी चैप्टर्स हैं। और केस से रिलेटेड जो चैप्टर है वो मैं अगली वीडियो में नेक्स्ट डे के स्टडी प्लान में ऐड करूँगी फ्रेंड्स, क्योंकि इसके लेंदी चैप्टर्स हैं और सारा पढ़ना भी ज़रूरी है। इस बार मैं सोच रही हूँ कि मैं कुछ भी गलती ना करूँ, कुछ भी चीज़ें ना छोड़ूँ, जिससे कि मैं पूरा कंप्लीट अच्छे तरीके से कर पाऊँ। और ये वीडियो कल आने वाली थी लेकिन कल नहीं आ पाई, तबीयत ख़राब होने की वजह से मैं वीडियो एडिट नहीं कर पाई और स्टडी भी मेरी रात तक ही कंप्लीट हुई थी। सो कल मैं इसको नहीं डाल पाई, इसीलिए ये वीडियो आ जाएगी। तो यहाँ पर मैं पढ़ रही थी नाउन एंड द नंबर्स वाला चैप्टर। और फ्रेंड्स, इस तरीके से सीक्वेंस में स्टडी करने का फ़ायदा ये है कि चीज़ें जो हैं वो कनेक्ट होती हैं। पिछली जो पिछला जो टॉपिक पढ़ते हैं उससे जो नेक्स्ट टॉपिक है वो कनेक्ट होता रहता है, जिससे कि वो इजीली लर्न भी हो जाता है और अच्छे से हम उसको रिलेट भी कर पाते हैं फ्रेंड्स। उसके बाद यहाँ ग्रामर का सेशन कंप्लीट करने के बाद लगभग डेढ़ घंटा मैंने यहाँ पर पढ़ा है। फिर मैंने स्टार्ट किया है history of English literature, जिसमें मुझे रिनेसा पढ़ना था। और इसमें मैंने अर्ली रिनेसा के जो राइटर्स हैं उनके बारे में पढ़ा, उनके इवेंट्स के बारे में पढ़ा, कौन सी बुक पब्लिश हुई थी उस समय पर, और यूनिवर्सिटी विट्स बहुत ज़्यादा फेमस थे उनके बारे में भी पढ़ा। और एलिज़ाबेथन एज भी इसी में लगता है, लेकिन एलिज़ाबेथन एज मेरा रह गया है क्योंकि वो थोड़ा सा इम्पोर्टेंट एज है और उसके राइटर्स भी बहुत इम्पोर्टेंट हैं क्योंकि शेक्सपियर उसी एज से बिलोंग करते हैं, इसीलिए मैं इसको कल कंटिन्यू करूँगी। नेक्स्ट स्टडी प्लान में भी कंटिन्यू करूँगी एलिज़ाबेथन एज को, क्योंकि काफ़ी इम्पोर्टेंट एज है फ्रेंड्स, और इसके राइटर्स और इनके वर्क्स भी, इवेंट्स भी बहुत इम्पोर्टेंट हैं। तो यहाँ पर मैं history of English literature पढ़ रही थी और आज मौसम थोड़ा ज़्यादा ख़राब है और बिल्कुल भी धूप यहाँ पर नहीं निकली है और मेरी तबीयत भी थोड़ी ख़राब है, इसीलिए ये वीडियो कल नहीं आ पाई थी। तो कोशिश कर रही हूँ कि आज मैं पहले इस वीडियो को एडिट करके डाल दूँ, तभी अपनी स्टडी स्टार्ट करूँ। तो फ्रेंड्स यही है। और history of English literature बहुत से लोग मुझसे पूछते हैं कि कहाँ से पढ़े, तो जो भी बुक आपके पास है उसमें दिया रहेगा history of English literature, आप उसी से पढ़ सकते हैं। जितना भी जिस बुक से आपको मिल जाए आप उसी से पढ़ लीजिए। और प्रैक्टिस के लिए आप यूथ कंपटीशन के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगा सकते हैं, काफ़ी अच्छे तरीके से उसमें history of English literature cover किया गया है फ्रेंड्स।
और यहाँ पर आप अब देखेंगे कि किस तरीके का मौसम है। आज देखिए सूरज बिल्कुल भी नहीं निकले हैं सही से, धूप का तो नाम ही नहीं है, बादल हो रखे हैं, तो मौसम ऐसा ही है। और थोड़ी तबीयत भी ख़राब है, इसलिए मैं अंदर ही आकर स्टडी अब करूँगी। और थर्ड स्लॉट मेरा स्टार्ट होता है वो कैब का। ढाई घंटे की स्टडी मेरी हो चुकी है और वो कैब मैंने स्टार्ट की है। ए लेटर की जो वो कैब थी वो मैं आगे कंटिन्यू करूँगी, क्योंकि ट्वेंटी फाइव लेटर्स के ट्वेंटी फाइव वर्ड्स मैं लर्न कर चुकी थी और उसके बाद अब मुझे ट्वेंटी सिक्स से कंटिन्यू करना है। ये वीडियो कंप्लीट हो जाएगी। और जिसको नहीं पता है उसके लिए उसको मैं बता दूँ, वो कैब जो है मैं इंग्लिश विद रानी मैम से कर रही हूँ और बहुत अच्छी वो कैब वो पढ़ाती हैं। एक वर्ड के साथ वो जो ऑप्शंस रहते हैं उनको भी बहुत अच्छे से क्लियर करती हैं, हिंदी मीनिंग भी बताती हैं और जिससे कि अच्छे से लर्न हो जाता है लिखते लिखते। और जब हम इसके बाद इसको रिवीजन करने के लिए आएंगे, दूसरी बार पढ़ेंगे, तीसरी बार पढ़ेंगे तो ये अच्छे से लर्न हो जाएंगे। वो कैब से मैं बहुत परेशान थी, मुझे समझ ही नहीं आ रहा था कि मैं वो कैब कहाँ से लर्न करूँ, क्योंकि बुक्स से वो कैब लर्न कर लेते हैं, वो इतनी लर्न नहीं होती है। फिर से वापस पढ़ने आते हैं तो सभी वर्ड्स हमें नए लगते हैं और बार बार पढ़ने पर कुछ वर्ड्स लर्न हो जाते हैं, कुछ वर्ड्स फिर भी रह जाते हैं। तो बेस्ट है कि आप उनको लिखें, कुछ तो लिखने से याद हो जाएंगे और कुछ लिखने के बाद जब आप उसको दूसरी बार या तीसरी बार पढ़ेंगे तब लर्न हो जाएंगे फ्रेंड्स। वो कैब लर्न करने का ये बेस्ट वे है, आप भी इसी तरीके से लर्न कर सकते हैं, या आप अगर किसी और तरीके से लर्न करते हैं तो आप वो तरीका भी शेयर कर सकते हैं फ्रेंड्स। और यहाँ पर मैं वो कैब लिख रही हूँ, तो थोड़ा सा मैंने इसको भी सूट कर लिया था दिखाने के लिए कि हाँ मैं किस तरीके से लिखती हूँ। पहले मैं उस वर्ड को लिख लेती हूँ जो वर्ड मैम करा रही होती हैं, उसके सारे सिनोनिम्स लिख लेती हूँ और फिर उसके जो ऑप्शंस रहते हैं उन ऑप्शंस को मैम जब क्लियर कराती हैं तब हम उनको भी नोट कर लेते हैं। साथ ही साथ उस उनके जो सिनोनिम्स रहते हैं उनको भी हम नोट करते जाते हैं। इससे क्या होता है, एक वर्ड के साथ बहुत सारे वर्ड्स हमारे कवर होते रहते हैं और इसीलिए इतना ज़्यादा टाइम लगता है। ट्वेंटी फाइव वर्ड्स मैंने पहले दिन में कंप्लीट किए थे, लेकिन उन ट्वेंटी फाइव वर्ड्स के साथ मैंने लगभग फिफ्टी से ज़्यादा वर्ड और भी कंप्लीट किए थे साथ ही साथ। और ये फिफ्टी वर्ड के साथ मैंने बहुत सारे वर्ड कंप्लीट कर लिए हैं। और नेक्स्ट मैं स्टार्ट करूँगी बी लेटर से, जो कि नेक्स्ट डे के प्लान में कंप्लीट किया है मैंने। और यहाँ देखिए ये ए लेटर के जितने भी वर्ड्स हैं जो मैंने आज कंप्लीट किए हैं वो मैं आप लोगों को शो कर रही हूँ।
इतने सारे वर्ड्स मैंने आज कंप्लीट किए हैं। अब इसे कंप्लीट करने के बाद नेक्स्ट सेशन स्टार्ट होता है लिटरेरी टर्म्स का, जो कि बी लेटर से स्टार्ट होते हैं। एस के अरोरा में चार से पाँच ही लिटरेरी टर्म हैं जो बी लेटर से दी गई हैं, तो उनको करने के बाद मैंने अपनी कॉपी से, जिसमें एम एच अब्राहम से मैंने नोट्स बनाए हुए हैं, उनसे मैं लिटरेरी टर्म्स कंप्लीट करूँगी फ्रेंड्स। और ये नोट्स मैंने बनाए हुए हैं एम एच अब्राहम से, और मेरे पास बुक नहीं है एम एच अब्राहम की, पीडीएफ है। अगर आप लोग चाहेंगे तो मैं टेलीग्राम में उसको शेयर कर सकती हूँ और आप वहाँ से नोट्स बना सकते हैं। और आप सब लोग बोलते हैं कि आप अपने नोट्स शेयर कीजिए फ्रेंड्स, किसी के भी नोट्स से आप लोग पढ़ाई नहीं कर सकते क्योंकि सभी अपने नोट्स अपने अकॉर्डिंग बनाते हैं। तो अगर आप किसी चीज़ को अच्छे से लर्न करना चाहते हैं तो आप अपने नोट्स खुद बनाइए, शॉर्ट में बनाइए, जिस भी तरीके से जिस लैंग्वेज में आपको समझ में आए उस लैंग्वेज में बनाइए। किसी और के बनाए हुए नोट्स आप लोगों को समझ में नहीं आएंगे, उनसे आप इतनी अच्छे से स्टडी नहीं कर पाते जितना कि आप अपने बनाए हुए नोट्स से अच्छे से स्टडी कर पाएंगे। और अगर आप बोलेंगे तो एम एच अब्राहम की जो पीडीएफ है वो मैं टेलीग्राम चैनल में शेयर कर दूंगी, और टेलीग्राम चैनल सेम इसी नाम से है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर मैं स्टडी मटेरियल शेयर करती रहती हूँ, और कोई क्वेश्चन अगर आप पूछना चाहते हैं, पर्सनली बात करना चाहते हैं तो आप वहाँ पर कर सकते हैं। मैं वहाँ पर सभी के कमेंट्स का जवाब देती हूँ। यहाँ पर कुछ कमेंट्स छूट जाते हैं, कोशिश तो मैं यहाँ भी करती हूँ लेकिन फिर भी कुछ कमेंट्स रह जाते हैं, तो टेलीग्राम में आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं वहाँ पर आपको उसका जो आंसर है वो ट्राई करूँगी कि अच्छे से दे पाऊँ। और आपको पीडीएफ वगैरह जो इम्पोर्टेंट पीडीएफ होंगी, इम्पोर्टेंट चीज़ें होंगी एग्ज़ाम से रिलेटेड, वो भी वहाँ पर मिलती रहेंगी फ्रेंड्स। तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, house wife study vlogs के नाम से ही टेलीग्राम चैनल है। और यहाँ पर बी लेटर से स्टार्ट होने वाली सारी लिटरेरी टर्म्स मैंने ट्राई किया लर्न करने की, और एक बार में लर्न तो नहीं होती हैं लेकिन फिर भी मैंने दो दो बार इनको रिवाइज़ किया है। और ये देखिए साढ़े चार घंटे की स्टडी मेरी कंप्लीट हो चुकी है। और कल मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब थी इसलिए मेरी जो स्टडी है वो रात तक चली और कंटिन्यूअस स्टडी मैं नहीं कर पाई, और मैंने बीच में गैप ले लेकर स्टडी की है। और ये मेरा लास्ट सेशन है जो रात में स्टार्ट हुआ था, जो कि शेक्सपियर के मुझे इम्पोर्टेंट प्लेस के पूरी जो लिस्ट एस के अरोरा में दी गई है, जिसमें उसके सोर्सेज हैं, पब्लिकेशन ईयर है, कुछ इम्पोर्टेंट कोटेशंस हैं, और ये बताया गया है कि वो कॉमेडी है क्या है, जॉनर इसका दिया गया है, उनकी सेटिंग दी गई है। तो ये सब मैंने इसमें से लर्न किया है फ्रेंड्स। और कुछ कुछ नोट्स भी साथ ही में बनाए हुए हैं जो इम्पोर्टेंट हैं, जो चीज़ें इम्पोर्टेंट हैं उनको इम्पोर्टेंट मार्क भी किया है। तो फ्रेंड्स आप सब लोग भी इस तरीके से अपनी स्टडी कर सकते हैं। एक सीक्वेंस बनाइए, एक स्टडी प्लान बनाइए और उसको फॉलो कीजिए, ज़रूर सक्सेस आप लोगों को मिलेगी। और आप सब लोग बताइएगा मेरे ये सेशंस, मेरी ये सीरीज़ आप सब लोगों के लिए कितनी हेल्पफुल है, हेल्पफुल है भी या नहीं। तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए thank you so much and best of luck for your preparation friends.